इसराइल के प्रधानमंत्री बेन्यामे नेतन्याहू बहुत बड़ी मुश्किल में फसके हैं फिलिस्तिम में मारे जा रहे लोगों को लेकर दुनिया भर से आ रही प्रिटिकिया से परिशान नेतन्याहू ने अब नई मुसीबत बोल ले ली है इसराइल के एक चैनल ने नेतन नियाहू की आडियो क्लिप्स रिलीस की है इस आडियो क्लिप में नेतन नियाहू ने जो कहा है वो आपको भी जरूर सुनना चाहिए इस क्लिप में एक और पीम नेतन्याहू है और दूसरी और उस शक्स की आवाज है जिसे हमास ने बंदक बना लिया था लेकिन अब रिलीज कर दिया है जबकि उसका बेटा अब भी हमास के कबजे में है इसरायल के प्रधान मंत्रि बिनियामी नेतनयाहू का टेप लीग टेप लीग के बाद मुची इसरायल में खलबली हमास के बंधक बना इसरैलियों पर नेतनयाहू का चौकाने वाला परदा फाश नेतनियाहू की बाते सुन भड़के इस्रेयल के लोग इस्रेयल के प्रधानमंत्री बिन्यामी नेतनियाहू बहुत मुश्किल में फसके हैं फिलिस्तीन में हमारे जा रहे हैं लोगों को लेकर दुनिया भर से आ रही प्रतिक्रिया से परेशान नितन्याहु ने अब नई मुसीबत मोल ले ली है इसरेल के एक चैनल ने नितन्याहु की आडियो क्लिप रिलीज की है इस आडियो क्लिप में नितन्याहू ने जो कहा है वो आपको भी जरूर सुनना चाहिए इस क्लिप में एक और पीएम नितन्याहू है और दूसरी और उस शक्स की आवाज है जिसे हमास ने बंधक बना लिया था लेकिन अब रिलीज कर दिया है जिपको उसका बेटा अब भी हमास के खबजे में है आप आजाद हो गए बधाई जी शुक्रिया हम दूसरे बंधकों को चुड़ाएंगी मेरा बेटा अब भी बंधक है हम बहुत बड़े मिशन में जूटे हैं मेरा बेटा हमें लिबनान और यमन से लड़ना है मेरा बेटा हमें इस्राइल की रक्षा करनी है मेरा बेटा पूरे इस्राइल में ये आउडियो क्लिप चलाई जा रही है ये साबित करने के लिए कि परधान मंत्री बिन्यामी नेतनियाहो को बंधक बनाये गए इस्राइल के लोगों की कितनी चिंता और फिक्र है हलाकि ये पहला उदारन नहीं है जिसमें नेतनियाहु को ये कहते सुना गया हो कि उन्हें बंधकों से ज़्यादा फिक्र देश की है दूसरे शब्दों में कहें तो हमास, हिजबुल्ला और हूथी विद्रुवियों के सर्वनाश की है इसके पहले भी इसरेल में बिन्यामिन की होस्टेस पॉलिशी को लेकर प्रदर्शन होती रहे हैं यहां तक की नेतनियाहु कैबिनेट में बंधक संकट को लेकर एक्शन पर फूट सामने आ चुकी है नेतनियाहु की घजा में भारी बंबारी हमास के चीफ इसमाईल हानिया और कमांडर मुहमद दाइफ को मौत के घाट उतारने के बावजूद बंधक संकट का कोई हल नहीं निकल सका है इस्रेयल की बड़ी अब कहीं न कहीं ये मानने लगी है कि नितनियाहु बंधक संकट को सुझाने के प्रती बहुत गंभीर नहीं है 7 अक्टूबर 2023 को हमास ने इस्रेयल पर हमला करके 201 काउन लोगों को बंधक बना लिया था उन्हें गजा ले गए नॉमबर 2023 में इस्रेयल हमास के बीच समझोते में 105 लोगों को चुड़ा लिया गया था 4 बंधकों को समझोते के पहले ही इस्रेयल ने रिहा कर दिया था जबकि इस्रेयली डिफैनस फोोस का मानना है कि 34 बंधकों की मौत हो चुकी है जबकि 105 बंधकों को लेकर कहा जा रहा है कि वो हमास के कब्जे में है बिन्यामी नेतरियाहु इस्रेल को बार बार भरोसा दिला रहे हैं कि वो बंधकों को छुडाने में कामयाप होंगे लेकिन गजा के युद्ध मैदान में नेतनियाहू का एक्षन देखकर इसरेली नेतनियाहू से बहुत नाराज है आडियो क्लिप बता रही है कि नेतनियाहू बंधकोकरी हाई से जादा हमास के अंत पर फोकस कर रहे हैं और यही बात इस्रेल के लोगों में आक्रोश पैदा कर रही है। जलते गाजा से जीत की सूचना की उमीद में बैठे नेतरियाहू को देश के भीतर से ही विरोध की खबरे मिल रही हैं। नेतरियाहू इस वक्त चार मोर्चों पर गिरे हुए हैं। पहला है हमास का सफाया की उनकी खस्म। दूसरा मोर्चा है लिमनंट से हिस्बॉल्ला के युद्ध का एला। तीसरा है यमन के हुतिवी द्रोहियों की और से अटैक। और चौता है घरेलु मोर्चे पनेतन्याहू के खिलाफ उठती ओवाज ही। चौतर फ़ा गिरे नेतन्याहू के सामने सबसे बड़ी चिनौती ये घरेलु मोर्चा ही है क्योंकि देश में अवेवस्था फैलती है तो ये तत्य है कि जंग जीत कर भी नितनियाहु के हाथ नील बड़ा सन्नाटा ही आएगा बंधको और लापता परिवारों के फोरम ने जून में भी देश भर में रहे लिया की ने तनियाहु के आवास के बाहर प्रदर्शन किया था इसरेल और गजा के बीच लगतार चल रहे युद्ध के चलते इसरेल में जल जुनाओ की मांग भी उट रही है इस्रेयल में 2026 में चुराओं होने हैं लेकिन युद्ध को देखते हुए इस्रेयल में जल चुनाव कराय जानी की मांग जोर पकड़ती दिख रही है इस्रेयल और गज़ा के बीच 7 अक्टूबर 2023 को युद्ध शुरु हुआ हमास ने युद्ध के शुरुआत की लेकिन जवावी हमले अभी तक इस्रेयल की तरफ से जारी हैं गज़ा पर हमले करने और बम दागने की वजह से अपने ही देश में नितन्याहु विरोध प्रदर्शन का साबना कर रहे हैं प्रदर्शनकारी नितन्याहो पर हमास के साथ बंधक कैदी अदला बदली समझोता करने और गजा में युद्ध को समाप्त करने के लिए लगातार दवाव डाल रहे हैं गाजा में युद्ध शुरू करने से पहले भी नितनियाहो को देश में न्याइक सुधार की अपनी विवादास्पदी युजनाओं के चलते विरोत का सामना करना पड़ा था जिसके चलते गाजा में युद्ध ने उनके लिए हालात और भी मुश्किल बना दिये गाजा में युद्ध शुरू हुए दस महीने हो गए हैं इसे युद्ध में अब तक 40,000 फिलिस्तिनी मारे गए हैं एक लाग से जादा लोग घायल हो चुके हैं माना जाता है कि 10,000 से अधिक लोग बंबारी वाले घरों के मलबों के नीचे दवे हुए हैं इसके अलावा जुलो गजा में अभी जिन्दा हैं वो भुखमरी का सामना कर रहे हैं खाना, पानी, बिजली और दवा जैसे बुनियादी चीजों की भारी कमी है जिसके चलते बहुत बड़ी अबादी को पोशन और बिमारियों से घिर गई है अंतराश्डी नियाले ने इसरेल को नरसंगार का आरोपी कहा है लेकि नितन्याहू की दलील है कि आम फिलिस्तिनियों की मौत के लिए भी हमासी जिम्यतार है हमास के आतंकी आम फिलिस्तिनियों के बीच शुपकर अपनी जान बचाने के कोशिश करते हैं लिहाजा इसरेली डिफेंस फोस को उन जगों पर हमले के लिए मजबूर होना पड़ता है नितन्याहू के दिमाग में ये बात बहुत क्लियर है कि अब की बार हमास के बहाने हिजबुल्ला और हूथी जैसे परमानिंट दुश्मनों को सबग सिखाने के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं बचा है नितन्याहू यही कर रहे हैं तिकत यह है कि युद्ध में बुरी तरफ हसने के कारण नितन्याहू इसरेली बंधो को पर बहुत जादा ध्यान नहीं दे पा रहे हैं और नहीं हमास को अब तक अपनी शर्तों पर बंधो की रिहाई करने के लिए मजबूर कर पा रहे हैं इसरेल में एक बड़े तब के कमाना है कि युद्ध लंबा कीच रहा है और बंधो की रिहाई की कोई सूरत बंती नहीं दीख रही है मतलब नितन्याहू ने जिसके लिए युद्ध छेड़ा वो अपने मकसद से भटक गया है जिस आडियो क्लिप को लेकर नितन्याहू निशाने पर हैं उसमें नितन्याहू ये भी कह रहे हैं कि वो 7 अक्टूबर 2023 की तारीख और इसरेल की हार की तारीख नहीं मानती जब कि 7 अक्टूबर को हमले के लिए इसरेल की सुरक्षा के लिए जिम्यदार कई अधिकारी माफी मांग चुके हैं लेकि नितन्याहू ने अब तक 7 अक्टूबर को ही सुरक्षा चूप की कोई जिम्यदारी नहीं ली है इसकी वज़े से भी लोगों में काफी गुच्सा है नितन्याहू बीते 40 वर्षों से इसरेल की सियासत की एक ताकतवर शक्सियत रहे हैं सहीवत राष्ट में इसरेल का पक्ष मजबूती से रखने के बार नितन्याहू 1996 में ओसलो शांती समझोते के विरोध के बुद्दे पर पहली बात देश के प्रधान मंत्री बने थी ओसलो समझोते के तहट फिलिस्तिनियों के लिए एक अलग स्वतंतर देश का प्रावधान था लेकिन नेतनियाहू अलग फिलिस्तिन देश के हमेशा से विरोधी रहे हैं नेतनियाहू इसके लिए अमेरिका से भी नाराज़गी मोल लेते रहे हैं हमास के खात्मे के मकसद पर इसरेल के सभी लोग एक मत हैं लगभब पूरा इसरेल युद्ध का समर्थन करता है लेकिन जिस तरह से ये युद्ध लड़ा चा रहा है और जैसे अब तक सभी बंदकों को छुड़ाया नहीं गया है उससे नेतनियाहू का सियासी करियर दाओं पर लग गया है